BTST में अगर आप मेरी टेक्निक से जो मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ ट्रेड करते हो तो आपका मैक्सिमम लॉस तो ग्यारह सौ सत्ताईस रुपए का हो सकता है, बट प्रॉफिट अनलिमिटेड हो सकता है। तो यहाँ पे वो गैम्बलिंग वाली फील खत्म हो जाएगी। हमने अपना रिस्क मैनेज किया है, हमने हेज किया। Hello everyone, trade with Sanchit की एक नई वीडियो में आप सब भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आजकल जैसे हम लाइव ट्रेडिंग करते होते हैं या किसी से बात करते हैं, अपनी ट्रेडर कम्युनिटी में बात करते हैं, अपनी TWS फैमिली में बात करते हैं, तो सबका एक ही सवाल आता है, सर BTST क्यों नहीं, BTST ट्रेडिंग कराओ, BTST करते हैं। क्योंकि आजकल आपने देखा होगा मार्केट डेली क्या कर रहा है, इधर बंद होता है गैप अप ओपन हो जाता है, इधर बंद होता है गैप अप ओपन हो जाता है। इंट्राडे ट्रेडिंग का तो मजा ही खत्म हो जाता है। खैर last week was good for intraday trading, but normally वैसे हम ये पिछले 20-25 दिनों की बात करें तो इंट्राडे ट्रेडिंग थी नहीं। अब अगर आपको नहीं पता गैप्स क्या होते हैं, मार्केट डेली साढ़े तीन बजे बंद होता है, उसके बाद मार्केट जिस पॉइंट पे ओपन होता है, जैसे आप ये देखो फोर्टीन्थ ऑफ दिसंबर को मार्केट ने क्लोजिंग दी थी यहाँ पे, ये लेवल क्या था, 21,000 कुछ लेवल था, इसको मैं बताता हूँ, ये था 21,194। तो मार्केट ने 14 दिसंबर को 21,194 पे क्लोजिंग दी थी। नेक्स्ट डे मार्केट ओपन होता है इस वैल्यू पे 21,287। तो आप देखो ऑलमोस्ट 100 पॉइंट्स का गैप था। अब आप ओवरनाइट इस गैप के थ्रू पैसा बनाना चाहते हो तो कैसे बनाओगे? इसको कहते हैं BTST, buy today sell tomorrow. इसमें हम क्या करते हैं, हम 3 बजे के बाद एक कॉल का ऑप्शन या एक पुट का ऑप्शन, जो हमारा मार्केट का व्यू हो, सपोज हमारा कल व्यू है कि market 100 points gap up open होएगी, मैं आपको बताऊंगा कैसे मैं BTST आपको बहुत छोटे रिस्क के साथ कराऊंगा, BTST के क्या एडवांटेज है क्या डिसएडवांटेज, सब कुछ। बट सबसे पहले आपको मैंने क्या समझाया, गैप क्या होता है। अगर आपको पता ही नहीं होगा गैप क्या होता है तो आप BTST समझ ही नहीं पाओगे। गैप्स जो मार्केट में क्रिएट होते हैं, जैसे अब यहाँ पे आपको मैंने दिखाया 100 पॉइंट का गैप, इससे पहले आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे मार्केट क्लोज हुई थी इस पॉइंट पे, मार्केट ओपन हुई इस पॉइंट पे, तो यहाँ पे आपको इतना ह्यूज गैप फिर से देखने को मिला। होता क्या है, जो लोग यहाँ पे क्लोजिंग के टाइम पे कॉल की पोजीशन बाय करके गए होंगे सी, उनको सुबह मार्केट 9:15 पे खुलते साथ अच्छा खासा पैसा दिया होगा। वो पैसा कितना दिया होगा, जैसे सपोज अब मैं यहाँ की बात करूँ तो यहाँ पे 184 पॉइंट्स हैं, तो आप समझिए उनको तकरीबन BTST में 120 पॉइंट मिले होंगे। बट अगर आप मेरी लाइव ट्रेडिंग में हो तो मैं बार बार एक ही चीज कहता हूँ, सर BTST नहीं करना, BTST सट्टे बाजार ही है। बट आज BTST की वीडियो होगी, उसका लॉजिक बताता हूँ, कब BTST करना है कब नहीं करना, क्या कैसे सब कुछ बताता हूँ। बट पहला पॉइंट आप गैप्स का समझ गए। अब दूसरे पॉइंट पे आते हैं BTST का मतलब, जैसे अभी आपको मैंने बताया buy, B for buy, T for today, S for sell, T for tomorrow. आज खरीदो नेक्स्ट डे बेचो, this is known as BTST। एक आपने STBT भी सुना होगा, सेल टुडे बाय टुमारो, वो करते हैं ऑप्शन सेलर्स, हम ऑप्शन बायर्स BTST करते हैं।
अब btst में सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा रिस्क क्या इन्वॉल्व है, उसके बाद आपको बताऊंगा हम उस रिस्क को कैसे एलिमिनेट कर देंगे, उसके बाद आपको बताऊंगा आपने ट्रेड कैसे करना है, उसके बाद आपको बताऊंगा किस दिन पे आपने वो रिस्क लेना है। ये चारों चीजें इस वीडियो में कवर्ड होंगी। तो सबसे पहला पॉइंट हम उठाते हैं btst में रिस्क क्या है, क्योंकि किसी भी चीज के प्रॉफिट को समझने से पहले आपको पता होना चाहिए वो चीज में रिस्क क्या है। btst आज मुझे लग रहा है, लग रहा है मार्केट को किसी को नहीं पता सर, मार्केट बहुत फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करती है। हमारे कंट्री के इंटरनली क्या हो रहा है, हमारे कंट्री के एक्सटर्नली क्या हो रहा है, फॉरेन कंट्रीज में क्या हो रहा है, हमारा कोई एग्रीमेंट साइन हो रहा है, हमारे कंट्री की इंटरनल में कोई न्यूज़ है, जैसे कोविड की न्यूज़ आई थी तो मार्केट ओवरनाइट फॉल हो गई थी, या कुछ वॉर हो गई किसी और कंट्री में होगी, हमारी कंट्री की कहीं पे वॉर होगी, या कुछ रिलेशंस खराब हो गई किसी कंट्री के साथ, या हमारी कंट्री की एक्सपोर्ट बढ़ गई, तो बहुत फैक्टर्स के ऊपर btst डिपेंड करता है। तो यहाँ पे btst में हम क्या करते हैं, हम मार्केट को प्रेडिक्ट करते हैं कि कल मार्केट 100 पॉइंट ऊपर खुलेगा तो मैं आज 3 बजे btst ले जाऊंगा, आज मैं कॉल ऑप्शन बाय करके जाऊंगा, कल सुबह सुबह वो ऑप्शन भेज दूंगा। अब सर हम जितना मर्जी इसको बढ़िया तरह से कर लें, जितना मर्जी हमें व्यू है, हम अंतर्यामी है, हम ज्योतिष हैं, गारंटी कोई नहीं है इसकी। मैंने सोचा था कल मार्केट 100 पॉइंट ऊपर खुलेगा, भाई मार्केट 100 पॉइंट नीचे खुल जाता है, मुझे जो कॉल में 100 पॉइंट का नुकसान होना था वो 100 पॉइंट चले गए, या मार्केट फ्लैट ओपन हो जाता है तो मुझे जो 100 पॉइंट का नुकसान होना था उसकी जगह थीटा डीके मिल गया मुझे। ओवरनाइट थीटा डीके भी तो होता है ना। सपोज आज मार्केट इसी पॉइंट पे ओपन हुई, कल इसी पॉइंट पे, आज मार्केट इसी पॉइंट पे क्लोज हुई, कल इसी पॉइंट पे भी ओपन होगी ना, तो आपके कॉल के ऑप्शन में 10-15 रुपए घट जाएंगे, depending upon ATM OTM in the money कौन सा ऑप्शन है। रिस्क आपको अब समझ आया कि यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, हम क्या प्रेडिक्ट कर सकते हैं। आज मैं सोच रहा हूँ कि मार्केट क्लोज होने के बाद कोई न्यूज़ आनी है बहुत बढ़िया, वो न्यूज़ आए ही ना, उसके उसकी जगह कोई घटिया न्यूज़ आ जाए, जैसे कोविड के दौरान बैड न्यूज़ थी ओवरनाइट, किसी ने प्रेडिक्ट थोड़ी किया था कि भाई रातों रात लॉकडाउन लग जाएगा, 8 बजे रात को लॉकडाउन लगेगा, सुबह मार्केट गैप डाउन ओपन होगी, ऐसे ही कुछ भी न्यूज़ आ जाए तो भाई btst, इसीलिए मैं, अगर आप मेरे लाइव में होते होगे तो मैं आपको हर टाइम कहता हूँ btst नहीं करना, btst नहीं करना। बट अब पॉइंट आता है क्या कभी भी btst नहीं करना, या हम btst में रिस्क मैनेज कर सकते हैं, या हम कुछ कर सकते हैं। तो उसके पहले आपको मैंने समझाया रिस्क क्या है, अब मैं बताता हूँ हम रिस्क कैसे मैनेज कर सकते हैं। btst में रिस्क मैनेज करने का सीधा सा मेथड है, अगर हम ऑप्शन बाय हैं, हम एक लॉन्ग स्ट्रैडल या लॉन्ग स्ट्रैंगल बना सकते हैं। अब ये लॉन्ग स्ट्रैडल या लॉन्ग स्ट्रैंगल किस चीज का नाम है, अगर आपको ये पहले से पता है वेल एंड गुड, अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको लॉन्ग स्ट्रैडल और लॉन्ग स्ट्रैंगल में एक डिफरेंस बताना चाहूंगा। स्ट्रैंगल वो होती है जहां पे मुझे लग रहा है कि मार्केट में सपोज, अब यहाँ पे मैं मार्केट देखूं, मुझे लग रहा है कि मार्केट, एक मिनट मैं यहाँ पे चार्ट पे ले जाता हूँ, मुझे लग रहा है कि मार्केट इस लेवल के बीच में यही थी, इस लेवल के बीच में मार्केट रही थी 21,300 और 21,500, और मार्केट यहीं पे घूम रही थी। तो मैं इसको कहूँगा स्ट्रैंगल, मार्केट इसी में घूम रही है, इसी में फंसी हुई है, this is known as strangle. तो अगर मुझे लॉन्ग स्ट्रैंगल बनाना है तो मैं क्या करूंगा, 21,500 का कॉल बाय करूंगा, 21,300 का पुट बाय करूंगा, इसको कहेंगे लॉन्ग स्ट्रैंगल। अभी बना के भी दिखाऊंगा, टेंशन मत लो, आप कहोगे सर ऐसे ही बोल जाओगे समझ तो आएगी नहीं भाई, बना के दिखाऊंगा। सेंसिबल यहाँ पे खुला हुआ है, ऑप्स्ट्रा पे बन जाता है, सेंसिबल पे बन जाता है, आपको पता चल जाता है आपका मैक्सिमम रिस्क कितना है और मैक्सिमम रिवॉर्ड कितना है। अगर हम नेकेड BTST बाय करते हैं तो हमारा मैक्सिमम रिस्क क्या है, जीरो हो जाएगा हमारा पैसा। अगर हम स्ट्रैंगल स्ट्रैडल बाय करते हैं तो हमारा मैक्सिमम रिस्क जो होगा ना वो लिमिटेड हो जाएगा, बट मैक्सिमम रिवॉर्ड अनलिमिटेड हो जाएगा। हमें कितना भी रिवॉर्ड हो सकता है, कैसे, सब कुछ दिखाऊंगा, आपको समझना पड़ेगा क्या चीज है। अब दूसरी बात, सेकंड पॉइंट ये है कि आपने, आपको मैंने अभी बताया लॉन्ग स्ट्रैंगल, अब मैं आपको बता रहा हूँ लॉन्ग स्ट्रैडल। मोस्टली लोगों को ये पता होगा, बट जिनको नहीं पता उनको बता दूं लॉन्ग स्ट्रैडल क्या होती है। सपोज 21,500 एक राउंड लेवल है जहां पे मार्केट क्लोज हो रही है, मैं क्या करूंगा, क्लोजिंग के पास 21,500 का कॉल और 21,500 की पुट इक्विवेलेंट प्राइस पे होनी चाहिए उस टाइम, जिस टाइम मुझे दोनों सेम प्राइस पे मिलेंगे। सपोज ये भी 100 रुपए का मिल रहा है तो ये भी 102, 98, 95, 105 ऐसे मिल रहा है, तो मैं इसको बाय कर दूंगा। एक कॉल को बाय करूंगा, एक पुट को बाय करूंगा। अब आप कहोगे सर ये पैसे कैसे बने, ये तो हमने कॉल पुट दोनों ले ली। ये कॉल पुट लेने से क्या होगा, आपका मैक्सिमम रिस्क फिक्स हो जाएगा और मैक्सिमम रिवॉर्ड अनलिमिटेड हो जाएगा। आपको मैं स्ट्रैडल से स्टार्ट करता हूँ, कब बनानी है इसके बाद वो बताऊंगा, वो चीज जानना बहुत जरूरी है। डेली नहीं बना देनी ये, ऐसा नहीं है मैं अब रोज जाते हुए ये एक स्ट्रैडल स्ट्रैंगल ही बना दूंगा, नहीं, डेली नहीं बनाना हमने इसको, कब बनाना है कब नहीं बनाना वो सब कुछ बताऊंगा। बट अभी आप समझो ये कैसे बनती है। आगे तो sir iron butterfly, iron condor, जो लोग ऑप्शन सेलर्स होंगे या पहले होंगे उनको ये वर्ड्स पता होंगी, ऑप्शन बायर्स को ये वर्ड नहीं पता होंगे। आगे तो ये सब चीजें बनाने में ना बहुत दिमाग लगाना पड़ता था, अब ये चीजें बहुत आसान हो गई है। सेंसिबल, ऑप्स्ट्रा, कई ऐसी ऐप्स हैं, आई चार्ट्स भी है शायद, कई ऐसी ऐप्स हैं जिन पे ये चीजें बहुत आसान हो गई है। तो यहाँ पे आप देखोगे, सपोज मैं सेंसिबल आपको कल भी दिखाया था कि Zerodha और Upstox Angel One के थ्रू फिल्म फ्री मिल जाता है। Angel One का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप अकाउंट ओपन करा सकते हो। तो यहाँ पे सपोज मेरे पास Angel One या Zerodha का अकाउंट है, मैं लॉग इन करता हूँ, जाके सबसे पहला ऑप्शन मुझे मिलता है क्रिएट योर ओन स्ट्रेटजी, इस पे जाऊंगा।
इस पे जाके मैं कुछ भी नहीं करूंगा, मार्केट क्लोज होने वाली है, मैं यहाँ पे जाके एक ऑप्शन ढूंढूंगा कि मुझे अदर्स में यहाँ पे लॉन्ग स्ट्रेडल मिल जाए। मैं लॉन्ग स्ट्रेडल पे क्लिक करूंगा। अब ये क्या है कि इसने मुझे 21,450 का दिखाया है, जिसकी प्राइस ऑलमोस्ट ज़्यादा है। तो मैं यहाँ पे स्ट्रेडल से ज़्यादा स्ट्रेंगल में इंटरेस्टेड हूँ या स्ट्रेंगल में भी इन, क्योंकि अब क्या है, फ्राइडे वाले दिन ना एक इशू था, फ्राइडे वाले दिन पे कॉल ऑप्शंस काफ़ी हाई थे और पुट ऑप्शंस काफ़ी सस्ते थे। अगर आपने फ्राइडे को ट्रेडिंग की होगी तो आपने देखा होगा कॉल के प्रीमियम बहुत ज़्यादा थे, सुबह से ओवर वैल्यूड थे और पुट के प्रीमियम्स अंडर वैल्यूड थे। सुबह से ही ऐसे था, एडजस्ट भी नहीं हुए डे एंड तक। तो यहाँ पे आपको प्रॉपर बनता हुआ नहीं दिखेगा, बट जैसे मैंने आपको सिंपली बताया कि मैंने एक लॉन्ग स्ट्रेडल बनाया। स्ट्रेडल का मतलब क्या है, मैंने क्लोजिंग के पास एट द मनी वाली कॉल और पुट ऑप्शन दोनों बाय कर दी। ये बस मुझे ध्यान रखना है कि बाइंग के टाइम पे दोनों का प्राइस सेम हो। फॉर इंस्टेंस मैं इसको भी सौ रुपये सेट कर देता हूँ, ये सौ पे क्लोज नहीं हुआ बट मैं इसको भी सौ रुपये सेट कर देता हूँ। अब आप देखो आपका क्या होगा यहाँ पे, आपका यहाँ पे क्या होगा, आपका ओवरनाइट, ओवरनाइट क्या होगा, मैक्सिमम रिस्क इस ट्रेड में फिक्स हो जाएगा। कितना, अभी ये सौ सौ था नहीं, मैंने सौ सेट किया आपको दिखाने के लिए। मार्केट क्लोज कहाँ पे हो रही थी, मैं आपको अभी लॉन्ग स्ट्रेडल बता रहा हूँ, फिर स्ट्रेंगल बताऊंगा। मार्केट क्लोज हुई 21,448 पे। मैं तीन बज के पच्चीस मिनट पे मार्केट में आया, एग्जीक्यूशन बता रहा हूँ, देखा मार्केट कहाँ पे क्लोज हो रही, मैंने उसी टाइम गया सेंसिबल में या ऑप्स्ट्रा में, मुझे नहीं पता लॉन्ग स्ट्रैंगल स्ट्रेडल क्या होती, मैंने यहाँ पे क्लिक किया, उसको मैंने कहा मुझे लॉन्ग स्ट्रेडल बता दे, उसने बना दी, मैंने ट्रेड में डाली। इस दोनों की प्राइसेस सेम होनी चाहिए, बास्केट बना के बाय करना है, ऐसा ना हो आप पुट 90 पे बाय कर दो तब तक कॉल 110 पे हो जाए, नहीं, बास्केट बना के इसको एग्जीक्यूट करना। प्राइस ऑलमोस्ट सिमिलर होना चाहिए दोनों का उस टाइम एग्जीक्यूट करना। उसके बाद आपको साथ में ही पे ऑफ चार्ट नजर आ जाएगा। ये चार्ट देख के आप क्या समझ पा रहे हो, मैंने वीडियो का टाइटल डाला था maximum profit unlimited, maximum loss fixed. इस ऑप्शन में आपको मैक्सिमम लॉस कितना हो सकता है, जितना ऑप्शन की प्राइस है सौ रुपए इसमें और सौ रुपए उसमें, मतलब फाइव थाउजेंड का लॉस कॉल में हो सकता है और फाइव थाउजेंड का लॉस पुट में हो सकता है। तो अगर मार्केट साइडवेज ऐसे होता नहीं, एक दिन में ही प्रीमियम डिके नहीं होता, बट मैक्सिमम लॉस आपको इतना हो सकता है, वो भी होगा नहीं आपको। आपको मैक्सिमम लॉस कितना होगा जो यहाँ पे प्रोजेक्टेड लॉस चल रहा है आपका ग्यारह सौ सत्ताईस रुपए का मैक्सिमम लॉस होगा आपको ग्यारह सौ सत्ताईस रुपए का। और मैक्सिमम प्रॉफिट क्या होगा आपको, अनलिमिटेड। भाई आपको ये कैसे देखना है, आप यहाँ पे जाओ, जब अगर मार्केट 21,250 से लेके 21,650 के बीच में रहेगी तो आपको प्रॉफिट कितना, लॉस कितना होगा ये आपको बताया होगा, किस प्राइस पे कितना लॉस होगा। ऐसे आप अपना पॉइंटर मूव कर ही जाओगे ना, ये बताया जाएगा। आपको प्रॉफिट्स होने शुरू कैसे होंगे? जैसे ही मार्केट ओवरनाइट, सुबह मार्केट खुलती है इक्कीस छह सौ अस्सी पे, छह सौ नब्बे, सात सौ बीस, ये देखो नीचे आपको प्रॉफिट दिखेगा सिक्सटी सिक्स हंड्रेड रुपीज का प्रॉफिट। जैसे जैसे बढ़ी जाओगे बढ़ी जाएगा प्रॉफिट। ये क्या किया मैंने भाई, जस्ट होल्ड ऑन। जैसे जैसे आप ऊपर जाई जाओगे मार्केट सपोज बाईस हजार पे ओपन हो जाता है, ओवरनाइट पाँच सौ पॉइंट ऊपर ओपन हो जाता है, होता नहीं निफ्टी पाँच सौ पॉइंट ऊपर ओपन हो जाता है, आपको खुलते साथ उन्नीस हजार चार सौ चार का प्रॉफिट होगा। तो यहाँ पे आप एक चीज समझोगे, BTST में अगर आप मेरी टेक्निक से जो मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ ट्रेड करते हो तो आपका मैक्सिमम लॉस तो ग्यारह सौ सत्ताईस रुपए का हो सकता है, बट प्रॉफिट अनलिमिटेड हो सकता है। तो यहाँ पे वो गैम्बलिंग वाली फील खत्म हो जाएगी। हमने अपना रिस्क मैनेज किया है, हमने हेज किया है। समझ रहे हो आप मेरी बात? और करना क्या है, बहुत सिंपल है। करना कब है वो इसके नेक्स्ट पॉइंट में बताऊंगा। अभी मैंने आपको बताया लॉन्ग स्ट्रेडल, ऐसे ही लॉन्ग स्ट्रैंगल बना सकते हो आप। इसका लॉजिक अगर आपने समझना है तो मुझे नीचे Comment कर दो, मैं आपको लॉजिक भी बता दूंगा कैसे डेल्टा काम करता है आपके फेवर में। दूसरे में डेल्टा कम हो ही जाता है तो वहां पे प्रीमियम कम थोड़ा सा कम मूव करते हैं और कम डिक्रीज होता है प्रीमियम में। जिन जो आपकी साइड पे इन द मनी हो जाते हैं वहां पे फटाफट फटाफट डेल्टा इंक्रीज हो ही जाता है तो वो ज्यादा इंक्रीज होते हैं। उस तरह से आपको ये नेट डिफरेंस में पैसा देके जाता है। अगर आपने पूरा कंसेप्ट समझना है तो वीडियो के नीचे बता दो, वो भी समझा दूंगा। अब पहले मैं चलता हूँ, अब मैंने आपको क्या सिखाया था, लॉन्ग स्ट्रेडल, अब बता रहा हूँ लॉन्ग स्ट्रैंगल। भाई कितना आसान कर दिया सेंसिबल ने। आगे तो होता था कि हम यहाँ पे जाके खुद हम बनाते थे, अच्छा आयरन बटरफ्लाई बनाना है, आयरन कंडोर बनाना है, मैंने बनाए हुए हैं अपने टाइम पे, बहुत कॉम्प्लिकेटेड लगता था तब। उसके बाद जैसे प्रैक्टिस हो गई थी आसान हो गया था। अब तो सिंपल है, यहाँ पे बटन दबाओ, आपके सामने लॉन्ग स्ट्रैंगल का बटन दबाया, मेरे सामने बस एक चीज ध्यान रखनी है, प्रीमियम मैच होते हो। अगर आप कॉल 59 पे खरीद रहे हो तो पुट भी 55 से 60 62 के बीच में होनी चाहिए। जब मैंने अब यहाँ पे खुद सेट किया, अब इसमें आपको क्या दिख रहा होगा, सपोज मैंने लॉन्ग स्ट्रैंगल बनाई तो आपको पैसा कब मिलेगा, आपको इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट के बीच में तक तो पैसा नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको थीटा डिके मिलेगा साइडवेज। अगर आप BTST में कॉल और पुट साइडवेज मार्केट होगी, आपने कॉल भी खरीदा पुट भी खरीदा, तो आपका होगा क्या, थीटा डिके कॉल में भी होगा पुट में भी होगा, फ्लैट ओपन होगी मार्केट तो दोनों में आपका थोड़ा थोड़ा लॉस होगा। तो मैक्सिमम लॉस thirty six seventy one rupees है। मैक्सिमम प्रॉफिट कितना है, फिर से अनलिमिटेड। मार्केट जितना मूव करेगी, चाहे वो डाउन गैप डाउन ओपन हो मार्केट, चाहे गैप अप ओपन हो, आपका पैसा बनेगा BTST में। अब लोग BTST कैसे करते हैं कि भाई कल मार्केट 200 पॉइंट गैप अप होगी तो मैं BTST कर रहा हूँ। मैं BTST कैसे करा रहा हूँ, चाहे गैप अप हो चाहे गैप डाउन हो, आपका पैसा बनेगा। पैसा जाएगा तो कब, साइडवेज मार्केट में।
अब इसको करना कब है? अब यहाँ पे मैंने आपको बताया स्ट्रैंगल, स्ट्रैंगल में इसने क्या किया, 21,250 का एक पुट बाय किया, 21,650 का एक कॉल बाय किया, दोनों बाय कर दिए। इन पॉइंट्स के बीच में मार्केट रहेगी तो आपका पैसा कम हो जाएगा, प्रीमियम कम होंगे, आपका लॉस होगा। इनके बाहर मार्केट गई तो आपका पैसा बनेगा। ये आप BTST में तो कर ही कर सकते हो। सपोज आरबीआई इवेंट है, बजट डे है, सुबह से मार्केट साइडवेज है, आपको पता है कि रिजल्ट आएगा तो मार्केट एक साइड पे तो हिलेगी हिलेगी, ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी ये नहीं पता कहाँ पे जाएगी, तो वहां पे भी ये बहुत अच्छे से काम करता है। मार्केट मूव करेगी तो ये आपको पैसा देगा, मार्केट खड़ी रहेगी तो आपका डिके खा जाएगा ये। और यही आप ऑप्शन बायर की नज़र से बता रहा हूँ, ऑप्शन सेलर की नज़र से थोड़ा सा डिफरेंट कंसेप्ट हो जाता है। वो सेलर्स अगर आप हो तो मुझे बता दो, मैं सेलिंग के रिलेटेड भी ये शॉर्ट स्ट्रेडल और शॉर्ट स्ट्रैंगल की वीडियो बना दूंगा। अब बट बात आती है ये करना कब है। आप कहोगे सर आप तो BTST से मना करते रहते हो, BTST करना नहीं करना नहीं, आज आप BTST की बात कर रहे हो। बात किस तरह BTST की कर रहा हूँ, स्ट्रैंगल स्ट्रेडल बना के एक तरह मैंने अपनी पोजीशन को हेज किया हुआ है, एक तरफ मैंने कॉल खरीदा हुआ है तो दूसरी तरफ मैंने पुट भी खरीदा हुआ है। एक साइड से पैसा जाएगा तो दूसरी साइड से ज्यादा आ जाएगा, दोनों साइड से कब जाएगा, जब मार्केट साइडवेज ओपन होगी। इसीलिए अब आपने इसको 90% एक्यूरेट बनाने के लिए कैसे काम करना है, पॉइंट उसका आता है। ये BTST आपने किस दिन करना है? भाई मैं आपको सजेस्ट करूंगा BTST आपको हर रोज नहीं करना, आपको BTST करना है इवेंट डे वाले दिन। सपोज 3:30 बजे मार्केट क्लोज हो रही है, आपको पता हो कि 3:30 बजे के बाद रिलायंस इंडस्ट्रीज का रिजल्ट आना है, आपको पता है मार्केट किसी ना किसी साइड मूव करेगी। आपको निफ्टी बैंक में करना हो, आपको पता हो 3:30 बजे के बाद HDFC का रिजल्ट आना है, ठीक है भाई। आपको पता हो 3:30 बजे के बाद कोई ग्लोबल इवेंट है, कोई फेड की मीटिंग है, कोई RBI की मीटिंग है, हमारा इंटरनल कोई इवेंट है, या कुछ अ, आपको पता हो कहीं पे वॉर छिड़ने वाली है, वो वॉर छिड़ सकती है, या ऐसा कुछ भी आपको पता हो जिससे आपको ये पता हो कि यहाँ तो मार्केट सुबह गैप अप ओपन होगी या गैप डाउन ओपन होगी, भाई फ्लैट तो नहीं ओपन होगी, मार्केट पे कोई ना कोई इफेक्ट जरूर आएगा। आपकी फेवर में 3 में से 2 चीजें काम करेंगी। वो 2 चीजें क्या है, या तो गैप अप या गैप डाउन। पैसा कब जाएगा, वो भी छोटू सा जाएगा, जब मार्केट साइडवेज हो, सिर्फ तब। तो है ना बढ़िया चीज भाई, मुझे बताओ कैसी लगी आपको ये चीज, आपको बढ़िया लगी ये चीज, समझ में आई या नहीं समझ में आई? लोग BTST करते हैं सट्टे के जैसे, भाई आज मुझे उस चैनल वाले ने कहा मैंने कॉल खरीद लिया, इस चैनल ने कहा मैंने पुट खरीद लिया। अब पिछले दिनों जो जो चैनल कॉल खरीदवा रहे होंगे उनकी लॉटरी होगी, जिन जिन चैनल्स ने पुट खरीदवाई होगी उनके लोग उनको गालियां निकालते होंगे, क्योंकि भाई मार्केट में किसी को नहीं पता अगले दिन क्या होना है, किसी को नहीं पता। अगर कोई कहता है उसको ये चीज पता है तो उसको फॉलो करना बंद कर दो। करना है यहाँ पे काम तो आपको अपनी पोजीशन हैच करके करना पड़ेगा, इंट्राडे में करना है तो छोटी-छोटी स्कैल्पिंग करनी चाहिए, ये मेरा मानना है। Being a 7 to 8 years experience of the market, मेरा ये मानना है कोई भी इंडेक्स को प्रिडिक्ट नहीं कर सकता कि इंडेक्स को ऊपर जाना है या नीचे जाना है, अगले दिन क्या होना है कोई भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकता। मार्केट एनालिसिस की लोग वीडियो बनाते हैं।
सरासर गलत चीज है। प्राइस एक्शन के साथ हम बात करें तो यस, प्राइस एक्शन के साथ उसकी प्रोबेबिलिटी सेवन थर्टी थर्टी की है, बट हाँ होप ट्रेडिंग पे सोचा कि यार कल तो मार्केट ऊपर जाएगा कल नीचे, नहीं जी नहीं, ऐसा नहीं होता। आपको पोजीशन हेज करके ट्रेड करनी है। स्कैल्पिंग में आप देखोगे हम छोटे-छोटे स्टॉप लॉस रखते हैं। BTST में मैं आपको कॉल के साथ पुट बाय करने की बात कर रहा हूँ, आपको समझ आई होगी। जब भी आपने कॉल और पुट दोनों बाय करनी है, दोनों ऑलमोस्ट बराबर प्राइस की होनी चाहिए, बास्केट में डाल के बाय करना है, ऐसा ना हो कॉल बाय कर दी, भाई कोई फोन आ गया मैं तो अपना फोन सुनने लग पड़ा, अच्छा जी, उसके पाँच मिनट बाद पुट बाय की, तब तक पुट की प्राइस या तो बहुत घट गई या बहुत बढ़ गई, तो फिर आपका पैसा नहीं बनेगा। आप सेंसिबल से भी ऑर्डर सीधा अपने ट्रेडिंग अपने Angel One में या Zerodha में डाल सकते हो, यहाँ से भी डल जाता है सीधा ऑर्डर, कहीं से भी डाल सकते हो ऑर्डर। करना है तो ऐसे करो BTST। आपका मैंने BTST के लिए नजरिया बदल दिया। आप रोज मुझे कहते हो ना कि BTST दो, BTST दो, मैं आपको कहता था नहीं देना नहीं देना, क्योंकि मैं वेट कर रहा था इस वीडियो बनाने की कि मैं ये वीडियो बनाऊंगा, आप सबको BTST बताऊंगा कैसे करना चाहिए BTST, और फिर BTST के ऊपर बात करूंगा। अब मैं आपको कराया करूंगा लाइव ट्रेडिंग में BTST, जिस दिन कोई इवेंट हो, ओवरनाइट फेड की मीटिंग हो, कई इवेंट आने हैं भाई, 2024 का रिजल्ट आया है, करेंगे ना रोज स्ट्रेडल स्ट्रैंगल बना के BTST। 2024 के इलेक्शन आने वाले हैं, डेली स्ट्रेडल स्ट्रैंगल बना के करेंगे BTST। और बहुत इवेंट्स आने वाले हैं, आते जाते महीने में 4-5 बार अच्छे इवेंट्स आते हैं, करो तब स्ट्रेडल स्ट्रैंगल बना के। 5 में से एक इवेंट पे काम खराब हो जाएगा, क्या होगा, छोटू सा लॉस होगा, बाकी 4 पे बड़े होंगे, बढ़िया बढ़िया प्रॉफिट्स होंगे। मजा आया इस वीडियो में मुझे बताओ, मजा आया होना चाहिए, क्योंकि ये कंसेप्ट मुझे पता है थर्टी परसेंट लोगों को तो पता होगा, सेवेंटी परसेंट ने कभी सुना ही नहीं होगा। तो मुझे वीडियो के नीचे रिव्यू जरूर बताना कैसा लगा, या आपको समझ भी आई मेरी बात या नहीं समझ आई। अब तो ये टूल्स के साथ बहुत आसान है, नहीं तो मैं आपको प्रॉपर समझाता भाई डेल्टा बढ़ेगा उसका, वो ज़्यादा इन द मनी हो ही जाएगा तो उसका डेल्टा बढ़ ही जाएगा, इससे कॉल का प्रीमियम ज़्यादा तेज़ी से भागेगा, पुट का कम डिके होगा, नेट नेट आपको फ़ायदा होगा। वो कंसेप्चुअल चीज़ें तो मैं कर सकता हूँ भाई, मैंने ये सब चीज़ें पढ़ी हुई हैं, ये सब iron butterfly, iron condor, they were part of my syllabus at a time, तो ये सब चीज़ें मैंने पढ़ी हुई हैं। मैं आपको डीप कंसेप्ट्स भी समझा सकता हूँ इनके, बट कंसेप्ट्स में जाने की जरूरत नहीं। अगर आपको ट्रेडिंग के लिए समझना, अब तो टूल्स आते हैं, ये देखो आपके सामने लॉन्ग स्ट्रैडल, लॉन्ग स्ट्रैंगल बनी बनाया टूल आता है, इसके साथ आप कर सकते हो। ऐसे ही आपको ये बटरफ्लाई ये सब दिख रहे होंगे, इनको करेंगे हम एग्जीक्यूट लाइव में, आगे भी करते थे हम एग्जीक्यूट इवेंट वाले डेज पे, अब भी कोई इवेंट वाला डे आएगा इसको एग्जीक्यूट लाइव में भी करेंगे। बाकी भाई बता देना ये व्यू कैसा लगा। अब मैं लर्निंग कंटेंट पे आपके लिए फोकस कर रहा हूँ, अगली वीडियो क्या देखना चाहते हो मुझे बताओ। मुझे लगता था आज मुझे BTST के लिए एक वीडियो बनानी चाहिए, संडे वाला दिन है, बहुत से भाई लोग जो जॉब पे जाते हैं पूरा दिन मार्केट के सामने नहीं बैठ सकते, उनके लिए इससे बढ़िया कोई चीज़ ही नहीं है, बट हेज्ड फॉर्म में करना है, ऐसा नहीं कि कॉल पुट खरीद ली, नहीं। चलो thank you for watching the video, ज़्यादा लंबी नहीं करूँगा। Bye everyone, take care, have a great day.